हेलो क्लास थर्ड, सब्जेक्ट है बच्चों आपका हिंदी व्याकरण। और इसमें देखिए आपका ये पाठ पाठ नंबर बारह पर्यायवाची शब्द ये कंप्लीट हो चुका था। और इसके प्रश्न उत्तर देखिए आज आज इसमें प्रश्न उत्तर करवाएँगे। तो कल आपने इसमें कुछ पर्यायवाची शब्द इसमें लिखे होंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं प्रश्न उत्तर की तरफ। तो यहाँ पे देखिए कल मैंने आपको कुछ प्रश्न करवाए थे यहाँ पे, ये मौखिक प्रश्न और लिखित प्रश्न, जिस पे क्या करना था, सही पर्यायवाची शब्द पर गोला बनाना था। आज देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू, नीचे दिए गए चित्रों के दो दो नाम लिखिए, ठीक है। तो सबसे पहला बना है सूर्य। किसका चित्र बना है? सूर्य का चित्र बना है। तो सूर्य को क्या कहते हैं हम? रवि और दिनेश, ठीक है। जो मैंने आपको 25 जो पर्यायवाची शब्द लिखाए थे, इसमें ये सूर्य का भी बताया गया था, ठीक है। तो सूर्य को क्या कहते हैं? रवि दिनेश। और तो इसमें देखिए पर्वत बना है, पर्वत को कहते हैं नग गिरी। नग और गिरी, एक नाम नग भी है, दूसरा नाम गिरी है। और यहाँ पे देखिए आंखें बनी हैं, आँख, आँख होती है नयन और लोचन, ठीक है। और ये बना है आकाश, तो आकाश को क्या कहते हैं? नभ, नभ भी कहते हैं और गगन, ठीक है। आपने इसको बुक्स पे भी इस तरीके से लिखना है और अपनी कॉपी पेस्ट को करना है। क्वेश्चन नंबर टू ये कंप्लीट हो गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, पर्यायवाची शब्द पूरे कीजिए। इसमें देखिए शब्द पूरे नहीं लिखे हैं, तो इन शब्दों को आपको क्या करना है, पूरा करना है। तो सबसे पहले क देखिए रात, रात का और क्या होता है, रजनी और निशा, ठीक है। रात को क्या कहते हैं, रजनी और निशा। आग, आग का है अनल, अ लिखा है अनल और पा पावक। नदी, नदी को बोलते हैं सरिता और तटनी। पक्षी, पक्षी को विहग और खग, ठीक है। आपने इसको पहले बुक्स में करना है, जो मैं बोलती हूँ उसको आप फिल करते जाइए, जैसे जैसे मैं बोल रही हूँ उसको फिल करते जाइए, ठीक है। तो ये हो गया आपका रजनी, निशा, ठीक है, अनल, पावक, सरिता, तटनी, विहग और खग।
आगे बढ़ते हैं, इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए, इसमें लिखा है, निम्नलिखित शब्दों को पढ़िए और समान अर्थ वाले शब्दों को छांटिए तथा अलग अलग बॉक्स में लिखिए। ठीक है? तो ये आपको बुक्स में ही करना है, इसको कॉपी पे आपको नहीं करना। ठीक है, जो मैं कॉपी पे आपको करना है वो बता रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए लिखा है, रजनी, ईश्वर, रात, बाग, घर, वायु, नभ, उपवन, वाटिका, भवन, अनिल, ग्रह, भगवान, आकाश, निशा, प्रभु, पवन और गगन। अब देखो बच्चों, इन्होंने उदाहरण भी दिया है यहाँ पे, रात, रजनी, निशा। रात को रजनी भी कहते हैं और निशा भी कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे ईश्वर का ढूंढते हैं हम। ईश्वर ये रहा, ईश्वर को भगवान भी कहते हैं और प्रभु भी कहते हैं। तो यहाँ पे ईश्वर, भगवान, प्रभु, ठीक है ना। दूसरा देखिए यहाँ पे लिख देते हैं हम वाटिका। वाटिका को उपवन भी कहते हैं और बाग भी कहते हैं, ठीक है। तो तीन ये आ गए। फिर देखिए यहाँ पे ग्रह, ग्रह आया ना, तो ग्रह, ग्रह को और क्या कहते हैं, घर भी, इसमें घर लिखा है और आवास या भवन, भवन इसमें आया है, ठीक है। यहाँ पे हम भवन लिख देंगे। और फिर देखिए यहाँ पे आकाश क्या है, आकाश को क्या कहते हैं, नभ और गगन, गगन और नभ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लास्ट बचा है ये, यहाँ पे आएगा आपका पवन। पवन देख रहे हैं आप, पवन, वायु और अनिल। ये देखिए तीन दिन सारे आपको इसमें मिल गए हैं, इनको आपको इस तरीके से करना है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे, निम्नलिखित उचित समानार्थी शब्दों से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। आपको कॉपी पे करना है बच्चों। तो यहाँ पे देखिए इन्होंने शब्द भी दिए हैं, आपको वाक्य क्या करना है इसमें, इसमें वाक्य लिखने हैं, ये वाक्य पूरा करना है। भूमि, बगीचा, पुष्प, घन और समुद्र। अब देखिए इसमें सुमन को डेडस भी कहते हैं, तो सुमन को पुष्प, ठीक है, सुमन पुष्प का क्या है, पर्यायवाची है। ख सागर को भी कहते हैं, सागर को क्या कहते हैं हम, समुद्र भी कहते हैं, ठीक है। ग बादल को डेडस भी कहते हैं, घन, ठीक है। घ धरती को कुछ लोग धरा कहते हैं, तो कुछ लोग क्या कहते हैं, भूमि भी कहते हैं। क्या कहते हैं, भूमि कहते हैं। और लास्ट है आपका उपवन को, उपवन को डेडस भी कहा जाता है, बगीचा, ठीक है। हम आप आम शब्द में क्या यूज़ करते हैं, इसको बगीचा बोलते हैं, उपवन बहुत कम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, बगीचा। तो ये आज आपको अपनी कॉपी पे इसको करना है। मैंने बता दिया आपको जो आपको कॉपी पे ये करना है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपको अपनी कॉपी पे लिखना है और क्वेश्चन नंबर टू और थ्री, ठीक है ना, टू थ्री और फाइव आपको अपनी कॉपी पे करना है और ये आपको बुक्स पे ही लिखना है।